सभी सम्मानित साथियों को, सभी देशवासियों को मैं मुबारकबाद देना चाहूँगी। मुबारकबाद इसलिए कि हमारा विंग कमांडर अभिनंदन जो एक जो एक मार्च को अपने देश रात साढ़े नौ बजे अपने देश, अपने वतन पाकिस्तान से भारत लौट आया है। और साथियों, हम सबको खुशी है इस बात की कि हमारा विंग कमांडर अभिनंदन जिसने जंग जीती है, वो सही सलामत वापस लौट आया है। साथियों, आज पूरा देश SOCIAL MEDIA के माध्यम से, टीवी के माध्यम से, अखबारों के माध्यम से ये जान रहा है, ये देख रहा है कि किस प्रकार देश का माहौल बिगड़ रहा है। पुलवामा में जो हमला हुआ उसमें हमारे 45 जवान शहीद हो गए और कई जवान हमारे अभी भी घायल हैं, जिनका चिकित्सालयों में जिनका इलाज चल रहा है, अस्पतालों में जिनका इलाज हो रहा है। और कुछ ऐसे हैं जो हमारे बीच नहीं रहे, पैंतालीस जवान हमारे बीच नहीं रहे। साथियों, ये दुख की बात हमारे लिए बहुत ज़्यादा दुख की बात है। इसके लिए पूरे देश के लोगों ने, सभी जाति, सभी धर्मों के लोगों ने कैंडल मार्च निकाला। उनके जाने के गम में कैंडल मार्च निकाला क्योंकि वह जवान शहीद हुए और भगवान से उनके आत्मा की शांति भी मांगी ताकि उनका परिवार ताकि उनका परिवार इस दुख को झेलने के लिए उनके अंदर शक्ति प्रदान करे भगवान। इस प्रकार के जो जिसको मानता है उसने अपने अपने भगवानों से उनके लिए शांति की, उनके लिए अपील की कि इस दुख को सहन करने की शक्ति उनके परिवार वालों को देनी चाहिए। साथियों, ये मुद्दा बहुत बड़ा मुद्दा है हमारे देश का, क्योंकि हम भारत के निवासी हैं और मैं ये सभी लोगों के लिए मैसेज छोड़ रही हूँ, सभी देशवासियों के लिए मैसेज छोड़ रही हूँ, किसी एक जाति एक धर्म विशेष के लिए नहीं है। मैं सभी जाति सभी धर्मों के लिए यहाँ पर बात कर रही हूँ। मेरा नाम ममता सीवा और मैं सहारनपुर के रहने वाली हूँ। साथियों, आज हम सभी को समझना चाहिए जिस प्रकार से देश के हालात गंभीर हैं, नाजुक हैं। अगर आप लोगों ने आज भक्ति नहीं छोड़ी, मैं उनसे कहना चाहूँगी जो BJP भक्त हैं, जो मोदी भक्त हैं, आज अगर आज लोगों ने भक्त, आप लोगों ने भक्ति नहीं छोड़ी तो ये देश अभी पाँच सालों में इस देश में कितना कुछ बुरा हो चुका है ये आप सभी जानते हैं। और जब मोदी जी भी जाने वाले हैं, BJP का खात्मा केंद्र से होने वाला है, तो आप लोग देख रहे हैं, अब सभी सारी सच्चाई सामने आ रही है। अगर अब भी आप लोग शक्ति पे विश्वास नहीं करेंगे और भक्ति पे विश्वास करेंगे तो मैं ये कहूँगी कि आप एक ऐसे, दोबारा फिर से आप एक ऐसे पीएम को चुनेंगे जिसने हमारे पाँच सालों में, जिसने हमारे देश का बेड़ा गर्क करके रख दिया है। मेरे पास एक न्यूज़पेपर है, आज ही का न्यूज़पेपर है, मैं बता दूँ आप लोगों को। इसमें ये, इस आज के न्यूज़पेपर में लिखा है MEDIA की जो करतूतें हैं, आप लोग MEDIA की जो करतूतें हैं वो आपके दिखाना चाह रही हूँ। इसमें लिखा है, अभिनंदन ये कह रहा है कि पाक ने मानसिक उत्पीड़न किया। अभिनंदन ये कह रहा है भारत आकर के कि पाकिस्तान ने मेरा मानसिक उत्पीड़न किया, शारीरिक उत्पीड़न नहीं किया लेकिन मेरा मानसिक उत्पीड़न किया। ये अभिनंदन कह रहा है या भारत की MEDIA कह रही है? क्योंकि न्यूज़पेपर में लिखा है। अभी हम अभिनंदन से तो हम लोग मिले नहीं, अभिनंदन ने कहा या नहीं कहा इस बात को बात की बात है, लेकिन ये बात अभी MEDIA कह रहा है। अभिनंदन जब पाकिस्तान से वापस लौटा है और जब वो पाकिस्तान में भी था, जब भी उसने ये कहा कि पाकिस्तान, उसका वीडियो वायरल हो रहा है, आप सभी लोग देख रहे हैं, अभिनंदन का जो वीडियो वायरल हो रहा है, अभिनंदन की जो पत्नी का वीडियो वायरल हो रहा है, अभिनंदन की पत्नी ये कह रही है कि मोदी जी और BJP सरकार इस देश के जवानों पर तो राजनीति ना करें, उनको वोट चाहिए तो काम करके दिखाएं, विकास कर, किया होता इन पाँच सालों के अंदर तो आप वोट मांगते, लेकिन आप वोट अब भारत पाकिस्तान के झगड़े पर वोट मांगेंगे, जवानों के ऊपर वोट मांगेंगे। तो मोदी जी से मैं कहना चाहूँगी, मेरा मैसेज पहुँचा देना मोदी जी तक कि इस प्रकार के इस प्रकार के काम करके, घटिया काम करके आप वोट की तो इच्छा नहीं करें कि आपको वोट दिया जाएगा। हाँ, भक्त आपको वोट दे सकते हैं, लेकिन जो जान चुके हैं, जो जागरूक वोटर है, जो जागरूक मतदाता है, वो आपको कतई भी वोट नहीं देगा, क्योंकि आपकी पॉलिसी बहुत घटिया पॉलिसी है। और आप कहने को आप इस देश के प्रधानमंत्री हैं, आपका दर्जा बहुत ऊंचा है, बहुत बड़ा दर्जा है, लेकिन आपने इस देश की जनता को जिस प्रकार से नोच नोच के खाया है, आने वाले चुनाव में, लोकसभा चुनाव में आपको दिखाएगी यही जनता कि जब ये जनता हर हर मोदी, घर घर मोदी की लहर में आपको वोट दे सकती है, तो इस देश से आपको निकाल भी सकती है, इस कुर्सी से आपको हटा भी सकती है। अब MEDIA, मैं MEDIA के लिए बात करना चाहूँगी। अभिनंदन और अभिनंदन की पत्नी ने जब अपना अपना बाइट दिया, उन्होंने अपनी अपनी वीडियो वायरल की, उसमें साफ कहा है कि ये MEDIA भारतीय MEDIA लोकतंत्र का चौथा स्तंभ है और विदेशों में विदेशों में जो MEDIA होता है वो लोकतंत्र, यहाँ भी लोकतंत्र का चौथा हिस्सा है, वहाँ भी लोकतंत्र का चौथा हिस्सा है, लेकिन MEDIA विदेशों में निष्पक्ष काम करता है, निष्पक्ष काम करता है। लेकिन यहाँ का MEDIA बिकाऊ MEDIA है और मोदी के वो तलवे चाटता है, BJP के तलवे चाटता है, आरएसएस के वो तलवे चाटता है। उसके पास बहुत ज़्यादा MEDIA बिक चुका है, बिकावा MEDIA है। अभी नहीं बिका, वो पहले ही बिक चुका था। मोदी जी के आने से पहले ही MEDIA बिक चुका था, क्योंकि प्रचार जिसका ज़्यादा होता है, जिस भी पार्टी का प्रचार ज़्यादा होगा, समझ लीजिए आप वो MEDIA के द्वारा किया जा रहा है, वो MEDIA बिकाऊ हो चुका है। आप लोग इस तरह के MEDIA पे, न्यूज़पेपर पे, टीवी चैनलों पर आप लोग कतई भी विश्वास ना, मैं तो ये कहूँगी कि आप लोग देखना बंद कर दीजिए। आप अपना समय ख़राब करते हैं, आपके पास SOCIAL MEDIA है, आप लोग उस पर देख लीजिए, वहाँ कम से कम आपको सत्य, जो भी सच्चाई की घटना है वो दिखाई जाती है। और SOCIAL MEDIA के ऐसा, SOCIAL MEDIA एक ऐसा MEDIA है जो न्यूज़ चैनल नहीं दिखाता, लेकिन SOCIAL MEDIA आपको वो दिखाता है। और MEDIA, ये भारतीय MEDIA, ये बिकाऊ MEDIA, ये मोदी के तलवे चाटने वाला MEDIA, आरएसएस का गुलाम MEDIA, BJP का गुलाम MEDIA, सिर्फ आपको वही दिखाएगा जो वो लोग चाहेंगे। साथियों, अगर आप लोग इस MEDIA पर विश्वास करते हैं, बिकाऊ MEDIA पर विश्वास करते हैं, जिसने अभिनंदन को भी, जिसने अभिनंदन के ऊपर भी राजनीति करी, और मैं तो ये कहना चाहती हूँ, और एक सिपाही जिनका बेटा जवान हुआ, उसकी बुजुर्ग माता ने ये सवाल किया था MEDIA से, अब मैं नहीं जानती वो MEDIA कौन सा था, वो बिकाऊ MEDIA था या कौन सा MEDIA था, लेकिन सवाल किया था कि कहाँ है वो 300 लाशें जो भक्त खुश हो रहे हैं कि वायुसेना ने अटैक किया पाकिस्तान में जाकर और 300 को ढेर कर दिया, 300 आतंकवादियों को मार दिया। तो एक की तो लाश दिखाता मोदी जी, एक की तो लाश दिखाए, या तुम्हारा MEDIA रात को वहां पहुंच गया और उनकी लाशों को गिन करके भी आ गया, चेहरे कहाँ हैं उनके, और रात को MEDIA वहां पहुंच गया और उस, उसने सब कुछ कवर किया और कवरेज किया और ये भी दिखा दिया कि ये भी बता दिया कि 300 लाशें, 300 आतंकवादी मारे गए हैं। तो भाई 300 में, 300 में वो तो तीन भी नहीं है, तीन भी नहीं है। और मुझे जो भक्त बकवास कर रहे हैं, जो ये कह रहे हैं कि वो उनकी माँ, जब शहीद की माँ ये पूछ रही है कि दिखाओ कहाँ है, किसी का तो चेहरा दिखाओ, जैसे हमारे बेटे की लाशें आई हैं, हमारे बेटे का हमने अंतिम संस्कार किया है, वैसे वो उनको आतंकवादी को दिखा दो। तो भक्त कह रहे हैं कि बुढ़िया पागल हो गई है। तरह तरह के कमेंट SOCIAL MEDIA पे किए जा रहे हैं कि वो बुढ़िया पागल हो गई है, अपने बेटे के गम में कुछ भी बोल रही है, अब कहाँ से दिखाएंगे, वो तो पाकिस्तान में होंगे। अरे जब हिंदुस्तान, जब सॉरी, जब भारत वाले लोगों की लाशें दिखा दी, जब भारत के जवानों की गिनती हो गई, जितने जवान शहीद हुए, तो उन, उनके आतंकवादियों की गिनती क्यों नहीं हुई? और सीधी सीधी बात है कि पाकिस्तान बिल्कुल साफ इनकार कर रहा है कि ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, हमारे देश में कोई भी नहीं मरा है।
इमरान खान जो पाकिस्तान का राष्ट्रपति है, वो हर जांच के लिए तैयार है, वो पुलवामा जांच के लिए तैयार है, तो मोदी जी क्यों जांच नहीं करवाते? अब आरडीएक्स भारत के अंदर आया कैसे, वो गाड़ी कैसे आई? साथियों, आप लोग आप लोग ये बात जान लीजिए कि चुनावी चुनावी माहौल है और मैं सीधे सीधा आरोप लगाती हूँ BJP सरकार पर, मोदी जी पर और आरएसएस पर कि आपके जो 45 जवान जो शहीद हुए हैं ना, ये आपके 45 जवान पाकिस्तान का इसमें हाथ नहीं है, ये आपके BJP सरकार, वर्तमान मोदी सरकार और आरएसएस के इशारे पर यह कांड हुआ है। तो जहां अपने सैनिकों की बलि दी जाती हो, जो उस देश में लड़ रहे हो उनकी बलि दी जाती हो, मैं तो ये कहूँगी कि आप लोग अपने, आप लोग निवेदन है देशवासियों से, सभी से अपील करती हूँ कि आप लोग अपने बच्चों को बिजनेस में बढ़ाइए, आप लोग फौज में भेजना काम मत करें, क्योंकि आपके बच्चे इसी तरह मरेंगे वहाँ पर। और दूसरी बात ये कि सभी लोगों से निवेदन करती हूँ कि सब लोग अपील करें, हाथ उठाएं, सब लोग देश में हंगामा करें, आंदोलन करें कि आरएसएस चड्डीधारी, आरएसएस चड्डीधारी के पास बहुत सारे सैनिक हैं जो गन चलाते हैं, जो लाठी डंडे चलाते हैं, जिनको ट्रेनिंग दी जाती है, तो आरएसएस के लोगों को छोड़ा जाए सीमा पर लड़ाई करने के लिए। और अपने जितने हमारे जवान हैं उनको आप सैलरी दीजिए, महीना भर की तनख्वाह दीजिए और उन्हें अपने बीवी बच्चे अपने परिवार में वापस भेज दीजिए, क्योंकि आरएसएस के पास लाखों कैडराइज लोग हैं, चड्डे कच्छेधारी लोग हैं, चड्डीधारी लोग हैं, जो मुझे लगता है पाकिस्तान से लड़ सकते हैं शायद। और पाकिस्तान ने बहुत अच्छा संदेश दिया है, भारत का संदेश होना चाहिए कि हमें युद्ध नहीं, हमें बुद्ध चाहिए। मैं फिर से कह रही हूँ, हमें युद्ध नहीं बुद्ध चाहिए, क्योंकि बुद्ध शांति का प्रतीक है। बुद्ध ने युद्ध के लिए अपना घर, बुद्ध ने युद्ध ना हो इसके लिए अपना घर छोड़ दिया था। आज वो पाकिस्तान ने करके दिखाया है। और आज आरएसएस के लोग, BJP के लोग, BJP के लोग, मोदी की भक्ति करने वाले लोग आज ये कहते हैं बच्चा बच्चा राम का, पाकिस्तान हराम का। तो मुसलमान, हमारे देश का मुसलमान भी साथ में मिलकर ये कह रहा है, ठीक है आप कह रहे हो तो हम भी कहते हैं बच्चा बच्चा राम का और पाकिस्तान हराम का। क्या जा रहा है कहने में? पाकिस्तान मुर्दाबाद, पाकिस्तान मुर्दाबाद, क्या जा रहा है कहने में? अब यहाँ का मुस्लिम माइनॉरिटी समझ गया है, इसलिए भक्तों अपनी भी आंखें खोल लो, इस देश को बचाना। तुम इस देश में रहते हो, यहाँ का खाते हो, यहाँ का पीते हो, यहाँ बिजनेस करते हो, यहाँ रात को सोते हो, और सीमा पर जो जवान रक्षा रक्षा करते हैं आप लोगों की, उनके बारे में कुछ सोचो। मोदी की भक्ति ना करो, मोदी के तलवे चाटने का काम ना करो। और इस बिकाऊ MEDIA को तो आने दो जरा समय, इस बिकाऊ MEDIA को तो हम समय हम सबक सिखाएंगे कि बिक कर के रहना है या लोकतंत्र का जो चौथा स्तंभ है उस पर सही काम करना है। सबसे बड़ा खतरा लोकतंत्र को अगर है तो BJP से है, आरएसएस से है और इस बिकाऊ MEDIA से है, तीसरा किसी और से नहीं है। साथियों, आप लोगों के लिए मैंने ये संदेश छोड़ा है और जैसे ही आप न्यूज़पेपर बता रहा है तो बिल्कुल गलत बता रहा है।
विंग कमांडर अभिनंदन का। और मोदी जी हाँ मोदी जी कह रहे हैं, मोदी जी ये बात कह रहे हैं, अब अभिनंदन का अर्थ ही बदल जाएगा। अभिनंदन का अर्थ होता है वेलकम, स्वागत, लेकिन अब अभिनंदन का मतलब ही बदल जाएगा, अर्थ ही बदल जाएगा। अभिनंदन ने तो अपना काम सही किया, लेकिन मोदी जी अभिनंदन के ऊपर राजनीति ना करें। मोदी जी अभिनंदन के ऊपर आप लोग राजनीति ना करें। अभिनंदन तो आपसे ऊंचा, आपसे बड़ा हो गया, वो देश के लिए सम्मान है और वो जब तक जिएगा अपने वतन, अपने देश के लिए काम करेगा। लेकिन तुम मोदी जी, आप आरएसएस के इशारों पर नाचने वाला पुतला हो, ऐसे प्रधानमंत्री को तो डूब के मर जाना चाहिए। थू है जो कुंभ में कहने को सफाई कर्मचारियों के पैर धोता है। मैं तो इस, मुझे शक है इस बात का कि वो सफाई कर्मी थे भी या वो सवर्ण, या वो सवर्ण समाज के लोग थे। हम क्या जानते हैं कि वो वाल्मीकि थे, हम क्या जानते हैं वो सफाई कर्मी थे, हम क्या जानते हैं वो नीची जात के लोग थे, हमें नहीं मालूम, क्योंकि हम उनसे, हमारी उनसे कोई मुलाकात नहीं, देशवासियों की उनसे मुलाकात नहीं। और एक बात और मुद्दा सामने आ रहा है कि जो सफाई कर्मी कुंभ में जो लोग सफाई कर रहे थे उनको वेतन नहीं दिया गया, जिसने वेतन पर वो रखे गए थे उनको वेतन नहीं दिया गया। और इधर उनकी शिविर में हत्या हो रही है सफाई कर्मियों की, और उधर मोदी जी उनके पैर धोते दिखाई दे रहे हैं। तो साथियों, आप लोग जो जो सोच रहे हैं कि मोदी जी ने पैर धोए हैं सफाई कर्मियों के, तो ये मैं बता दूं आप लोगों को कि ये वाल्मीकि समाज के लोग सफाई कर्मी नहीं थे, ये सवर्ण जात के लोग, ये सवर्ण जात के लोग ही होंगे जिनके मोदी जी ने बिठा करके पैर धोए हैं। आप लोगों के लिए जो आपको दिखता है वो होता नहीं है, ये हाथी के दांत है, ये मोदी जी हाथी के दांत है, खाने के कुछ और दिखाने के कुछ और। तो आपको जो दिख रहा है ना वो हाथी के दांत है। अंदर आप लोग अंदर जरा जाइए, घुसिए, समझ में आएगा। तो अंधविश्वास ना कीजिए, आपका देश भारत है, आप पहले और अंत में, पहले और सबसे अंत में आप भारतीय हैं, भारत के लिए काम करें, अपना देश के लिए काम करें, अपने देश के लिए आ गए हैं, किसी व्यक्ति विशेष पार्टी के लिए नहीं। साथियों, यही बात आप लोगों को बतानी थी। और आप लोग संविधान के, संविधान इस देश में है और संविधान के दायरे में रहकर हम सब लोग काम करते हैं। संविधान को आप जितना जिस तरीके से फॉलो करेंगे उत-, उतनी ही, उतना ही आपको आज़ादी देता है संविधान। लेकिन आप लोग संविधान को भी नहीं समझते, संविधान को भी फॉलो नहीं करते, आप लोग ऐसे गंदी राजनीति करने वाले लोगों के पीछे भागते हैं। तो संविधान इस देश के अंदर सबसे बड़ी ताकत है, आप लोगों की ताकत है संविधान। संविधान को आप लोगों को अहम रखना होगा, आगे रखना होगा और सभी जो भी दलाली करते हैं उनसे पीछे छुड़ाइए अपना और उनको दिखा दीजिए कि दलालों तुम्हारे यहाँ कोई ज़रूरत नहीं है, दलालों तुम्हारे इस देश में कोई आवश्यकता नहीं। और बिकाऊ MEDIA को उसके मुंह पे थप्पड़ मार के बताना कि तुम बिकाऊ हो, बिक चुके हो, हमें ऐसे MEDIA की आवश्यकता नहीं है। धन्यवाद साथियों, जय भीम, जय भारत, जय संविधान। और आप सभी लोगों से अपील करूंगी आपको इस, इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करना है। धन्यवाद।
National Dastak को देखने वालों से अपील है कि वह नेशनल दस्तक के सपोर्टर फॉर्म को भरें ताकि हम सीधे आपसे जुड़ सकें। National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो नेशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। नेशनल दस्तक को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।